Rare explanation में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं the golden eyes के 24th and 25th episode को एक साथ। एपिसोड की शुरुआत में हमें हीरो को दिखाया जाता है जो अपने आप को शूट करने के लिए खड़ा होता है और जैसे ही वह अपने आप को शूट करता है और हमें पता लगता है कि हीरो भी बच जाता है। तभी हम सभी को लेडी who के असिस्टेंट और उसके आदमियों को दिखाया जाता है और साथ ही Beautiful Lady और Beautiful Lady के आदमियों को दिखाया जाता है जो बॉबी गैंग को चारों तरफ से घेर लेते हैं। तभी हीरो बॉबी गैंग के बॉस की तरफ गन को तान देता है और शूट करने से पहले बेहोश हो जाता है और यह सीन यहीं कट हो जाता है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें हॉस्पिटल में Beautiful Lady और हीरो को दिखाया जाता है। तभी हीरो को होश आता है और Beautiful Lady यहाँ पर हीरो के लिए एप्पल लाई है जो उसे खाने के लिए बोलती है। फिर थोड़ी देर ऐसे ही दोनों के बीच कैजुअल बातें होती हैं, जहां Beautiful Lady बोलती है कि मुझे लगा था कि म्यांमार की यात्रा आपके लिए मंगलमय होगी, परंतु फिर से आप प्रॉब्लम में फंस गए। इस पर हीरो जवाब देते हुए बोलता है कि मैं ड्रामे का मेन हीरो हूँ, इसलिए सारी प्रॉब्लम मेरे ऊपर ही आनी है। और फिर थोड़ी देर बाद बेस्ट फ्रेंड और बॉडीगार्ड आते हैं और Beautiful Lady वहां से चली जाती है। फिर हीरो बेस्ट फ्रेंड से Lady Officer के बारे में पूछता है और फिर हीरो हाथ में एक एप्पल लिए बेस्ट फ्रेंड और बॉडीगार्ड के साथ Lady Officer के रूम में आ जाता है, जहां बेस्ट फ्रेंड हीरो को वहीं छोड़कर बॉडीगार्ड को बाहर ले जाता है। फिर हमें हीरो को दिखाया जाता है जो Lady Officer के पास में बैठकर फ्लैशबैक्स याद कर रहा होता है। तभी Lady Officer जागती है और हीरो Lady Officer को खाने के लिए एप्पल देता है और यह सीन उनकी प्यारी प्यारी बातें और प्यारे प्यारे मोमेंट के साथ यहीं कट हो जाता है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें लेडी हो के घर को दिखाया जाता है, जहां सभी फास्ट एंड फ्यूरियस के हैप्पी एंडिंग वाले सीन की तरह सेलिब्रेशन कर रहे होते हैं। तभी लेडी who एक स्पीच देती है कि जब सुंदर कन्या के पिता का देहांत हुआ तो मुझे लगा कि मेरे परिवार के ऊपर आसमान टूट पड़ा हो। उस वक्त मेरी एकमात्र सहारा थी मेरी बच्ची who when. मैंने अपने आत्मविश्वास को बांधा और धीरे धीरे काम करती चली गई। मैंने लोगों के साथ ईमानदारी से व्यवहार किया और अपनी बच्ची who when की परवरिश की और फिर भगवान ने मुझे खूब पैसा और मान सम्मान दिया। परंतु इस बार हीरो ने मुझे सिखाया है कि मुसीबत से कैसे लड़ा जाता है। इस पर हीरो लेडी हो की तारीफ करते हुए बोलता है कि आप एक सीरियस लेडी है, खासकर माँ के रूप में, और जिस तरह से आपने इस प्रॉब्लम को हैंडल किया है वह वाकई काबिल तारीफ है। फिर सभी एक दूसरे को चीयर्स करते हैं और खाना एंजॉय करने लगते हैं। तभी सुंदर कन्या स्पेशली हीरो को सर्व करती है और इस मुसीबत से बचाने के लिए धन्यवाद बोलती है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें Beautiful Lady और अंकल किन को बात करते हुए दिखाया जाता है, जहां अंकल किन Beautiful Lady को डांट रहे होते हैं और बोलते हैं कि अगर तुम इसी प्रकार से जज्बाती होकर फैसला लोगी तो हमारे प्लान को बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। और एक आइटम Beautiful Lady को देते हुए बोलते हैं कि यह बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका ख्याल रखना। और यहाँ हमें ना उस प्लान के बारे में बताया जाता है जो अंकल किन Beautiful Lady को बोल रहे थे और ना ही उस आइटम के बारे में बताया जाता है जो अंकल किन ने Beautiful Lady को दिया है। और मुझे लग रहा है इन बाप बेटी के बीच खतरनाक प्लानिंग हो रही है। खैर छोड़ो, अभी तो एपिसोड में आगे बढ़ते हैं। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें Beautiful Lady और हीरो को म्यांमार के नाइट मार्केट में घूमते हुए दिखाया जाता है, जहां हीरो एक छोटे व्यापारी के पास जाकर लकड़ी से बनी आकृति को अपनी गोल्डन आई से देखता है, जिसमें उसे कुछ स्पेशल चीज दिखाई देती है जो हमें एपिसोड में आगे पता लगेगी। और यहाँ हीरो उसे खरीद लेता है।
तभी Beautiful Lady बोलती है कि तुम हर बार एक साधारण से दिखने वाली वस्तु खरीदते हो और बाद में वही वस्तु बहुत मूल्यवान हो जाती है। इस पर हीरो बोलता है कि मेरा विश्वास कीजिए, ये कोई प्राचीन और मूल्यवान वस्तु नहीं है, ये तो कई सदियों पहले लीची की पेड़ की जड़ से बनाई गई एक मूर्ति नुमाकार आकृति है और मैं इसे सजावट के एक सामान के रूप में अपने घर ले जा रहा हूँ। फिर हमें नेक्स्ट डे मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है जहां हीरो उस लकड़ी से बनी आकृति से एक नक्शे को निकालता है, जिसमें हमें दिखाई देता है कि उस नक्शे में वही आँख की आकृति है जो इस ड्रामे का मेन सस्पेंस है और हमें इस नक्शे के बारे में एपिसोड में आगे बताया जाएगा। फिर यहाँ लेडी who आती है और हीरो को बोलती है कि तुम तो जानते ही हो, हमारे विश्वासपात्र एम्प्लॉय ने हमें धोखा दे दिया और फिलहाल हमारे पास कोई ऐसा इंसान नहीं है जो हमें कीमती पत्थरों की खदानों की सही लोकेशन बता सके, और मैं चाहती हूँ कि आप वहाँ जाकर पूरे खदान एरिया की जांच करें ताकि हमें पता लग सके कि किस किस जगह पर कीमती पत्थर निकलने की संभावना है। इस पर हीरो बोलता है कि लेडी who, मैं कभी पत्थरों की खदानों की जांच में शामिल तो नहीं हुआ और मुझे इन सब का इतना ज्ञान भी नहीं है, पर आपके कहने पर मैं जरूर जाऊंगा, परंतु एक समस्या बनी रहेगी जो आपको भी पता नहीं है। अगर आपको याद हो तो आपके खदानों में कई बड़े बड़े पहाड़ हैं जिनके पास ही खदान गांव बसा हुआ है। अगर हम कीमती पत्थरों को निकालने के लिए बड़ी बड़ी मशीनें लगाएंगे और पहाड़ को तोड़ने के लिए विस्फोट करेंगे तो मुझे डर है कि वह पहाड़ ढह जाएगा और पूरा गांव दब जाएगा और इससे ना पूरा गांव ही नष्ट होगा, यहाँ तक कि लोग भी मारे जाएंगे। इस पर लेडी who बोलती है कि इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, मैं पूरे गांव को रिलोकेट करवा दूंगी और वैसे भी हम कीमती खदानों से अगर कुछ निकालने में सक्षम हुए तो उनके लिए एक गांव ही क्यों, पूरा शहर बनवा सकते हैं, इसलिए मैं गांव वालों से बात करने के लिए अपनी असिस्टेंट को भेजूंगी। और बात खत्म करते हुए लेडी who last में बोलती है कि जुआंग रोई, आप बहुत दयालु हैं। इस पर हीरो जवाब देते हुए बोलता है कि लेडी who, आपको पता है इस दुनिया में अगर आप में इंसानियत है और आप बहुत दयालु हैं तो आपको इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ती है और दयालुता मेरे लिए कोई श्राप नहीं, आशीर्वाद है, क्योंकि शकुनी की तरह षड्यंत्र रचने और लोगों को धोखा देने की तुलना में दयालु बने रहना मुझे काफ़ी सुकून देता है और इसकी जो भी कीमत है मैं हमेशा चुकाने के लिए तैयार रहता हूँ। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें लेडी who के असिस्टेंट, बेस्ट फ्रेंड और बॉडीगार्ड को गांव के प्रधान के साथ बात करते हुए दिखाया जाता है, जहां लेडी who के असिस्टेंट गांव के प्रधान के सामने गांव को रिलोकेट करने का प्रस्ताव रखती है। इस पर गांव का प्रधान मना करते हुए बोलता है कि माना कि हमारे गांव की आबादी बहुत कम है, परंतु सदियों से हमारा यहाँ निवास है और हम इसलिए भी रिलोकेट नहीं कर सकते क्योंकि हमारे गांव में हमारे बड़े बुजुर्गों की पवित्र आत्माओं का निवास है। हम जिंदा इंसान तो रिलोकेट कर सकते हैं, परंतु उन पवित्र आत्माओं को कैसे रिलोकेट करेंगे। इस पर लेडी who के असिस्टेंट बोलती है कि हम तुम्हारे गांव के साथ साथ कब्रिस्तान को भी रिलोकेट कर देंगे और तुम चिंता मत करो, हम आप सभी को बेहतर जीवन जीने के लिए बहुत सारा पैसा देंगे और साथ ही आपके गांव को एक शहर में बदल देंगे।
इस पर गांव का प्रधान बोलता है कि माना कि आप इस घर को, उस घर को, यहाँ तक कि कब्रिस्तान को भी रिलोकेट कर सकते हैं, परंतु हमारे बड़े बुजुर्गों की आत्माएं जिन्होंने इसी गांव में अपना पूरा जीवन जिया और इसी पवित्र भूमि पर अपने प्राण त्याग दिए, अब आप ही बताओ इस पवित्र भूमि के अलावा उन्हें शांति कहाँ मिलेगी। इसका जवाब देते हुए लेडी who के असिस्टेंट बोलती है कि आपको वह नर और मादा याद है जिनको मारने की प्लानिंग आप कर रहे थे। और यही नहीं, और सुनिए, कई विदेशी पर्यटक जो यहाँ घूमने आए थे उनको आपने किडनैप किया और बाद में उन्हें मार दिया, और लेडी who की खदानों से आपने कीमती पत्थरों की चोरी की और उन्हें बॉबी गैंग के बॉस को दे दिया। अगर सोचो ये सारी बातें मैंने पुलिस को बता दी तो फिर आपका और आपके गांव का क्या होने वाला है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें लेडी who के घर का सीन दिखाया जाता है जहां हीरो बैठा होता है और Lady Officer वहां आती है। तभी उन दोनों के बीच में गांव वाले अपने घर को रिलोकेट नहीं करेंगे के संबंध में डिस्कशन हो रहा होता है। तभी Lady Officer हीरो से पूछती है कि इस स्थिति में तुम क्या करोगे। इस पर हीरो बोलता है कि माना कि गांव के प्रधान और कुछ लोगों ने मिलकर कुछ ऐसे काम किए जिसे माफ तो नहीं किया जा सकता, परंतु उनकी सजा पूरे गांव को तो नहीं दी जा सकती ना, और ये गांव को रिलोकेट करने का मामला इतना जल्दी शांत नहीं हो सकता, इसलिए मुझे यहाँ रहकर इस मामले को शांत करना होगा और दूसरा कोई उपाय निकालना होगा। तभी दोबारा सीन शिफ्ट होता है और हमें गांव के प्रधान को अपने सभी ग्रामीण वासियों को समझाते हुए दिखाया जाता है, जो गांव के प्रधान की बात को समझते नहीं है और विरोध करने लगते हैं। तभी लेडी की असिस्टेंट गुस्से में खड़ी होती है और हवा में फायर करती है और गुस्से में सभी ग्रामीण वासियों को बोलती है कि तुम लोगों को समझ नहीं आ रहा कि तुम लोगों ने क्या किया है। तुम सभी ने लेडी who की खदानों से कीमती पत्थरों को चुराकर बॉबी गैंग के बॉस को दिया और हीरो और Lady Officer को किडनैप किया और उन्हें मारने की कोशिश की और यहाँ आने वाले कई विदेशियों को मौत के घाट उतार दिया और तुम्हारी इस पवित्र भूमि में उन्हें दफना दिया और बोलते हो कि हमारे बुजुर्गों की पवित्र आत्मा को शांति कहाँ मिलेगी। अगर ये सारी बातें मैंने पुलिस को बता दी तो तुम लोग सारी जिंदगी जेल में सड़ोगे। तभी एक ग्रामीण लेडी who के असिस्टेंट के पास आता है और बोलता है ये सारे गलत काम मैंने किए हैं और इन सब में इन लोगों की कोई गलती नहीं है। तभी असिस्टेंट उस ग्रामीण पर गन को तान देती है और बॉडीगार्ड गन को अपनी तरफ कर लेता है। तभी बेस्ट फ्रेंड बीच में बोलता है और असिस्टेंट को समझाता है कि यहाँ पर अगर मामला और बिगड़ जाता है तो तुम अपनी बॉस को क्या जवाब दोगी, और अभी हम सबका भला इसी में है कि ये सारी बात हम लेडी who को बताएं। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें लेडी who और हीरो को बात करते हुए दिखाया जाता है, जहां लेडी who hero को बोलती है कि आप जंगल में तो जा रहे हो पर अपना ध्यान रखना। तभी हमें सभी को दिखाया जाता है कि जो जंगल में जाने की तैयारी कर रहे होते हैं और अपना राशन और हथियारों को लेकर सभी जंगल की तरफ निकल जाते हैं। फिर दोबारा सीन शिफ्ट होता है और हमें जंगल को दिखाया जाता है, जहाँ सभी जंगल में आगे बढ़ रहे होते हैं और लेडी who के असिस्टेंट सभी को लीड कर रही होती है। तभी वह बताती है कि इस खदान पर्वत को हम पाताल का द्वार भी कहते हैं, क्योंकि कुछ साल पहले हमारी एक टीम यहाँ खदान की जांच करने आई थी, तभी उसका हेड लापता हो गया था और फिर कुछ दिनों बाद बहुत बुरी हालत में उसकी लाश मिली। ऐसा भी नहीं था कि किसी ने उसके ऊपर हमला किया हो, क्योंकि उसके शरीर पर कोई चोट के निशान नहीं थे और ना ही वह भूख से मारा गया था, और आज तक कोई ये जान नहीं पाया कि वह मरा तो मरा कैसे।
फिर बेस्ट फ्रेंड आके बोलता है कि तुम डरा रही हो या बता रही हो। और फिर थोड़ी देर बाद एक जगह आकर सभी रुक जाते हैं और लेडी who की असिस्टेंट पानी भरने के लिए चली जाती है। तभी उसके पीछे अपना बॉडीगार्ड भी चला जाता है। लेडी who की असिस्टेंट पानी भरते हुए अपने आदमियों को बोल रही होती है कि बॉस का सख्त आदेश है कि यह मिशन फेल नहीं होना चाहिए और जितना जल्दी हो सके हमें सभी को मौत के घाट उतारना पड़ेगा। और ये सारी बातें बॉडीगार्ड सुन लेता है और वापस आकर हीरो और Lady Officer को बताता है और बोलता है कि आप दोनों आगे बढ़िए, मैं बेस्ट फ्रेंड को लेकर आता हूँ। तभी बॉडीगार्ड और बेस्ट फ्रेंड को जाते हुए लेडी who की असिस्टेंट देख लेती है और उन पर गोलियां चला देती है। बॉडीगार्ड और बेस्ट फ्रेंड जंगल में आगे की तरफ भागने लगते हैं और एक जगह जाकर छुप जाते हैं। तभी लेडी who की असिस्टेंट उनको खोजने के लिए आगे बढ़ जाती है और उन सब के जाने के बाद बॉडीगार्ड और बेस्ट फ्रेंड दूसरी दिशा में निकल जाते हैं। फिर हमें Lady Officer और हीरो को दिखाया जाता है जो जंगल में आगे की तरफ बढ़ रहे होते हैं। तभी एक जगह जाकर वह दोनों ढलान से फिसल जाते हैं और Lady Officer कुछ देर के लिए बेहोश हो जाती है। उसी समय Lady Officer के मोबाइल पर एक मैसेज आता है और हीरो Lady Officer के मोबाइल को देख लेता है, जिसमें वह Lady Officer के व्हाट्सएप के सारे मैसेज पढ़ लेता है, जिससे उसे पता लगता है कि Lady Officer ने उसे धोखा दिया है और उससे झूठ बोला है। तभी Lady Officer को होश आता है और Lady Officer हीरो से पूछती है क्या हुआ। अपना हीरो यहाँ इस धोखे को बर्दाश्त नहीं कर पाता और उसकी आंखों की रोशनी चली जाती है और वह अंधा हो जाता है और साथ ही Lady Officer गुस्सा हो जाता है। फिर हमें थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ हीरो और Lady Officer बैठे होते हैं। तभी Lady Officer पूछती है कि तुम इतना रूडली मुझसे बिहेव क्यों कर रहे हो। इस पर हीरो जवाब देते हुए बोलता है कि जब पहली बार मुझ पर डकैतों ने हमला किया तो मैंने तुम्हें यकीन दिलाया कि मैं डकैतों से नहीं मिला हुआ हूँ और बाद में मैंने डकैतों को पकड़वा दिया और उसका मास्टरमाइंड भी पकड़ा गया। फिर तुम मेरे यूक्रेन जाने के बाद यूक्रेन आई और मुझे बताया कि तुम्हें जॉब से निकाल दिया गया है। मैंने तुम्हारी बात पर विश्वास किया और तुम्हें जब तक कोई दूसरी जॉब नहीं मिल जाती तब तक अपने बॉडीगार्ड के रूप में रख लिया और तुमने मुझसे झूठ बोला और मुझे विश्वास दिलाकर मेरी बॉडीगार्ड बन गई और मेरी जासूसी करके मेरी सारी एक्टिविटी अपने डिपार्टमेंट को बता रही हो। अब तुम ही बताओ इस प्यार को मैं क्या नाम दूं। फिर Lady Officer बोलती है कि अच्छा तो तुमने मेरे सारे मैसेज पढ़ लिया और फिर हीरो को समझाती है कि हाँ मैंने तुमसे झूठ बोला, परंतु मेरा यकीन करो मैं तुम्हारा बुरा नहीं चाहती और ना ही तुम्हारी जासूसी कर रही हूँ, बस मैं तो एक मिशन पर हूँ। इस पर हीरो बोलता है किस मिशन पे हो, अब कौन है तुम्हारा टारगेट, मैं और मेरा बेस्ट फ्रेंड या Beautiful Lady या फिर लेडी who. और ये बोलकर हीरो वहां से चला जाता है। फिर थोड़ी देर बाद हीरो हमें नदी किनारे बैठा हुआ दिखाया जाता है। फिर Lady Officer हीरो को खिलाने के लिए फल लाती है और हीरो खाने के लिए मना कर देता है। फिर थोड़ी देर बाद Lady Officer हीरो के लिए मशरूम को पकाती है और खाने के लिए देती है। इस बार भी हीरो मशरूम को बिना खाए नाराजगी वहां से चला जाता है और यह देखकर Lady Officer के भी आंखों में आंसू होते हैं और फिर वह हीरो के पीछे चली जाती है। फिर हमें बॉडीगार्ड और बेस्ट फ्रेंड को दिखाया जाता है। यह बॉडीगार्ड बेयर ग्रिल्स की तरह सबसे पहले फंदा लगाकर जंगली मुर्गे को पकड़ता है और फिर उसे पकाकर बेस्ट फ्रेंड और बॉडीगार्ड अपनी पेट पूजा करते हैं। फिर बॉडीगार्ड आयुर्वेदा का नियम फॉलो करते हुए 1 घंटे बाद पेड़ पर चढ़कर पानी की व्यवस्था करता है और बेस्ट फ्रेंड को भी पिलाता है और बाद के लिए पानी को बोतल में इकट्ठा कर दोनों आगे बढ़ जाते हैं।
फिर हमें लेडी हो के असिस्टेंट और उसके आदमियों को दिखाया जाता है जो अभी भी जंगल में हीरो और उसके दोस्तों को खोज रहे होते हैं। तभी वह खोजते हुए उस जगह पहुंच जाते हैं जहां पर आखिरी बार मशरूम पकाए गए थे और यहाँ लेडी हो के असिस्टेंट समझ जाती है कि हीरो और उसके दोस्त आसपास ही कहीं होंगे और उनके पीछे निकल जाती है। फिर थोड़ी देर बाद हमें हीरो और Lady Officer को दिखाया जाता है जो जंगल में आगे की तरफ बढ़ रहे होते हैं। तभी हमें दिखाया जाता है कि हीरो की आंख की रोशनी अब धीरे धीरे आने लगी है। वह क्लियर तो नहीं परंतु धुंधला धुंधला देख पा रहा है। फिर हीरो एक जगह रुककर Lady Officer को बोलता है, मुझे फ्रेश होना है। फिर Lady Officer ये बोलकर वहां चली जाती है कि जैसे ही आप फ्री हो मुझे आवाज़ लगा देना। और हमें यहाँ ये पता लगता है कि हीरो Lady Officer से झूठ बोल रहा था ताकि वह Lady Officer को अपने आप से दूर कर सके और वह Lady Officer को बिना बताए आगे निकल जाता है। और फिर Lady Officer उसे ढूंढते हुए वहां आती है और हीरो को वहां ना पाकर उसे आवाज़ लगाती है। और यह एपिसोड इसी सस्पेंस के साथ यहाँ समाप्त हो जाता है। अब हमारी मुलाकात होगी the golden eyes के नेक्स्ट एपिसोड में। अगर आपको यह एपिसोड पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। इसी प्रकार की rare explanation देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। See you soon.